हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो आज के मैं इस वीडियो में करने वाले हैं class 9th Hindi का चैप्टर नंबर सेवन सूरदास के पद workbook. स्टार्ट करते हैं चैप्टर बिना किसी देरी के। विभाग वन पद आधारित क्वेश्चन नंबर वन, सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क्वेश्चन नंबर वन, बालकृष्ण के हाथ में डैश लिए शोभ शोभा दे रहे हैं, पुष्प या नवनीत? आंसर है नवनीत। सेकंड नंबर, श्री कृष्ण के नेत्र डैश हैं, विशाल या चंचल? विशाल। थर्ड नंबर, श्री कृष्ण के शरीर पर डैश लगी है, धूल या गुलाल? आंसर है धूल। फोर नंबर, जहाज का पंछी उड़कर पुनः डैश पर ही आता है, वृक्ष या जहाज? आंसर है जहाज। फाइव नंबर, श्री कृष्ण के सिर के दोनों ओर डैश लटक रही है, लटें या मालाएं? आंसर है लटें। फर्स्ट में नवनीत, सेकंड में विशाल, थर्ड में धूल, फोर्थ में जहाज और फिफ्थ में लटें। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। क्वेश्चन नंबर वन, जहाज का पंछी जहाज से उड़कर फिर कहाँ आता है? आंसर है जहाज का पंछी जहाज से उड़कर फिर जहाज पर ही आता है। सेकंड नंबर, सूरदास के मन मधुकर को करील फल क्यों नहीं भाता? आंसर है सूरदास के मन मधुकर को करील फल नहीं भाता क्योंकि उसने श्री कृष्ण भक्ति का अंबुज रस चख लिया है। थर्ड नंबर, सूरदास ने श्री कृष्ण को किसके समान बताया है? आंसर है सूरदास ने श्री कृष्ण को कामधेनु के समान बताया है। Question number four, Shri Krishna की झूलती हुई लटें कैसी लग रही हैं? आंसर है श्री कृष्ण की झूलती हुई लटें ऐसी लग रही है जैसे मधु पीकर भौरों मदोमंत हो रहे हैं। फाइव नंबर, सूर धन्य क्यों हुए? आंसर है सूर धन्य हुए क्योंकि उन्हें श्री कृष्ण की दुर्लभ छवि के दर्शन हो गए हों।
सिक्स नंबर, बालकृष्ण के मुख पर किसका लेप किया हुआ है? आंसर है बालकृष्ण के मुख पर मक्खन का लेप किया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेवन, भौरा किस रस को चाव से चखता है? आंसर है भौरा कमल रस को भाव से चखता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए। फर्स्ट नंबर, सूरदास के सूरदास ने किस प्यासे को दुर्मति कहा है? आंसर है गंगा नदी जल से शुद्ध और पवित्र अन्य कोई नहीं है। जो प्यासा व्यक्ति उसे छोड़कर अपनी प्यास बुझाने के लिए कुआँ खुदवाए, उसे सूरदास जी ने दुर्मति कहा है। क्वेश्चन नंबर टू, सूरदास छेरी दुहने की जरूरत क्यों नहीं समझते? आंसर है सूरदास अपने प्रभु श्री कृष्ण को कामधेनु मानते हैं, इसलिए बकरी दुहने की जरूरत नहीं समझते। थर्ड नंबर, सूरदास के अनुसार सौ कल्प जीने की आवश्यकता क्यों नहीं है? आंसर है सूरदास मानते हैं कि श्री कृष्ण की दुर्लभ छवि के एक पल के लिए दर्शन श्री हम दर्शन भी हमें धन्य बना देते हैं। ऐसे दर्शन हो जाए तो फिर सौ कल्प जीने की आवश्यकता नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर पाँच छह वाक्यों में लिखिए। क्वेश्चन नंबर वन, सूरदास ने किन उदाहरणों द्वारा अपनी अनन्य भक्ति भावना प्रकट की है? आंसर है सूरदास जी कहते हैं कि मैं श्री कृष्ण रूपी जहाज पंछी हूँ, उन्हें छोड़कर और कहीं नहीं जा सकता। श्री कृष्ण की महिमा भूलकर मैं और किसी देवता का ध्यान नहीं कर सकता। श्री कृष्ण जैसी गंगा का जल मिलने के बाद मुझे कुएँ का जल पीने की चाह नहीं है। मेरा मन मधुकर श्री कृष्ण की भक्ति का जहाज अंबुज रस चखने के बाद अन्य किसी रस की इच्छा नहीं रखता। मेरे प्रभु तो कामधेनु के समान है, उनको छोड़कर मैं बकरी का दूध दूहने क्यों जाऊं? इस प्रकार सूरदास जी ने विभिन्न उदाहरणों द्वारा भक्ति भावना प्रकट की है।
क्वेश्चन नंबर टू, बालक श्री कृष्ण के रूप में वर्णन कीजिए। आंसर है आप लोग का, बालक श्री कृष्ण की मूर्ति बड़ी मनोहर है। वे अपने हाथों में मक्खन लिए घुटने के बल पर चल रहे हैं। उनके मुंह में मक्खन लगा हुआ है। उनके गाल सुंदर और आंख चंचल है। उनके माथे पर गोरोचन का तिलक लगा हुआ है। उनकी लटें मदमस्त भौरों जैसी सुंदर लग रही हैं। वे अपने गले में कठुला की माला पहने हुए हैं। इस प्रकार श्री कृष्ण की छवि अत्यंत मनमोहक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, सूरदास अपने आप को धन्य क्यों मानते हैं? आंसर है, सूरदास श्री कृष्ण के अनन्य भक्त हैं। श्री कृष्ण के अतिरिक्त वे अन्य किसी को ध्यान नहीं करते। श्री कृष्ण को मनमोहक छवि सदा उसकी आंखों में बसी रहती है। यह छवि उन्हें अनुपम सुख प्रदान करती है। वे श्री कृष्ण की इस छवि को दुर्लभ मानते हैं। उन्हें अपने प्रभु की इस अनोखी मूर्ति को दर्शन हुए हैं, इसलिए वे अपने आप को धन्य मानते हैं। विभाग टू, व्याकरण आधारित। क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित शब्दों के विरोधी शब्द लिखिए। फर्स्ट नंबर, सुख, दुख। सेकंड, देव, दानव। थर्ड, प्यास, तृप्त। फोर, चारु, भदा। फिफ्थ, दुर्मति, सुमति। सिक्स, कड़ुआ, मीठा। क्वेश्चन नंबर टू, पर्यायवाची शब्द लिखिए। फर्स्ट नंबर, पक्षी, आंसर है खग। अंबुज, आंसर है जलज। थर्ड है कूप, आंसर है कुआं। फोर है मधुकर, आंसर है भ्रमर। फिफ्थ है धेनु, आंसर है गाय। सिक्स है छेरी, आंसर है बकरी। सेवन है नवनीत, आंसर है मक्खन। एट है लोचन, आंसर है नयन। कंठ है आपका गला। नख का होगा नाखून। कर का आंसर है हाथ। रेणु का होगा धूल। चारू का आंसर है सुंदर। कपोल का गाय। दधी का दही और लोल का चंचल। क्वेश्चन नंबर थ्री, उपसर्ग पहचान कर लिखिए। दुर्मति, आंसर है दु। उपसर्ग पहचान कर लिखना है, यानी आपको सबसे आगे का शब्द लिखना है। सेकंड नंबर, अनन्य, तो आपका आंसर है अन।
थर्ड है अनुपम, आंसर है अन। फोर है दुर्लभ, आंसर है दु। फिफ्थ है सुशोभित, आंसर है सु। सिक्स है अत्यंत, आंसर है अति। सेवन है अनुसार, आंसर है अनु। एट है सुमति, आंसर है सु। क्वेश्चन नंबर फोर, प्रत्यय पहचान कर लिखिए। फर्स्ट नंबर अंबुज, आंसर है ज। लास्ट का पहचान, लास्ट का जो शब्द है वो आपको पहचान कर लिखना है। मधुकर, आंसर है कर। मनमोहक, आंसर है क। महात्मय, आंसर है य। फिफ्थ नंबर है तृप्ति, आंसर है ई। सिक्स है प्यास, आंसर है आ। सेवन है जलज, आंसर है ज। एट नंबर होगा आपका कामधेनु, यहाँ पे आपका धेनु आएगा। एट नंबर में आपका आंसर धेनु होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित प्रत्येक वाक्यों में से भाववाचक पहचान संज्ञा पहचान कर लिखिए। फर्स्ट नंबर, गंगा जल को छोड़कर अपनी प्यास बुझाने कोई कुआं क्यों खुदवाए? आंसर है प्यास। सेकंड, घुटनों के बल चलते श्री कृष्ण को सुंदरता मोहक लग रही है। आंसर है सुंदरता। थर्ड नंबर, सुशोभित, श्री कृष्ण के सौंदर्य को देखना अत्यंत सुखकर लगता है। आंसर है सौंदर्य। फोर, फिर सौ कल्प फिर सौ कल्प तक जीने की कोई आवश्यकता नहीं। आंसर है आवश्यकता। फिफ्थ नंबर, भगवान की महिमा संसार में अनूठी है। आंसर है महिमा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित प्रत्येक वाक्यों में से विशेषण पहचान कर लिखिए। क्वेश्चन नंबर वन, पीले वस्त्रों में सुसज्ज श्री कृष्ण मोहक लगते थे। आंसर है पीले। सेकंड नंबर, बबूल के वृक्ष की कंटीली डालियों को देखकर उस पर कौन चढ़ेगा? आंसर है कंटीली। थर्ड नंबर, कोई प्यासा व्यक्ति पवित्र गंगा जल को छोड़कर अपनी प्यास बुझाने कुआं को क्यों खुदवाएगा? आंसर है प्यासा। फोर नंबर, श्री कृष्ण के अनन्य भक्त सूरदास जी ने उनके लिए अत्यंत मनोहर पदों की रचना की। आंसर है अनन्य। यहाँ पे आपका पूरा चैप्टर खत्म होता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं में। जय हिंद, जय भारत।